17 अगस्त साल 1949 को पुलिन बिहारी दास का निधन हुआ। वे भारत के महान स्वतंतरता प्रेमी और क्रांतिकारी थे। उन्होंने भारत की स्वतंतरता के लिए ढाका अनुशेलन समीती नामक क्रांतिकारी संगठन की इस्थापना की और अने क्रांतिकारी घट्णाओं को अंजाम दिया। पुलिन उत्क्रष्ट संगठन करता थे और उनके प्रयासोंने जल्दी ही प्रांत में समीती की 500 से ज्यादा शाखाएं हो गई। अंग्रिजी हकूमत द्वारा समीती को गायर कानुनी घोशित करने के कारण उन्होंने क्रांतिकारी गट्विधियों को संचालित करने के लिए साल 1920 में भारत सेवक संग की स्थापना की। कोलकाता विश्व विद्याले उनके सम्मान में विशेश मैडल देती है जिसका नाम है पुलिन बिहारी दाज स्मृति पदक। 17 अगस्त साल 1945 को इंडोनेश्या स्वतंत्र हुआ बीसवी सदी के शुर्वात से ही संपून रूप से इंडोनेश्या के सीमाओं पर डच अपनिवेशिक शासन इस्थापित हो गया बाद में इंडोनेश्या पर जापान का भी अधिपत्ति रहा इंडोनेश्या ने जापान के आत्म समर्पन से कुछ समय पहले ही अपनी स्वतंत्रता घुशित की थी